bollywood के गलियारों से बहुत बड़ी गुडन्यूज आई है, जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे या फिर आपकी खुशी का भी ठिकाना नहीं रहेगा। bollywood की मोस्ट गॉर्जियस गर्ल और लाखों और करोड़ों लोगों के दिल की धड़कन आलिया भट्ट के घर जल्द ही नया मेहमान आने वाला है। जी हां, आलिया भट्ट जल्द ही मां बनने वाली हैं। आलिया ने सोशल मीडिया के जरिए फैंस को ये गुडन्यूज दी है। वहीं अपनी इस स्पेशल पोस्ट में उन्होंने बताया कि उनका बेबी जल्द ही दुनिया में कदम रखेगा। वे और Ranbir Kapoor दो से तीन होने वाले हैं। आलिया की इस गुडन्यूज पोस्ट पर लाखों सेलेब्स और लाखों लोग उनको बधाई दे रहे हैं। बता दें, इस साल चौदह अप्रैल को Ranbir Kapoor और आलिया भट्ट ने एक दूसरे का हाथ थामा था। शादी के दो महीने बाद ही कपल ने गुडन्यूज शेयर कर दी है। इस गुडन्यूज के बाद कपूर और भट्ट फैमिली में भी खुशी की लहर है। आलिया की प्रेगनेंसी पोस्ट पर उनकी मां सोनी राजदान और ननद रिद्धिमा का भी रिएक्शन आया है। रिद्धिमा ने हार्ट इमोजी बनाए हैं। वहीं उनकी मां सोनी राजदान ने लिखा कि बधाई मामा एंड पापा लॉयन। आलिया को अपनी बेटी मानने वाले करण जौहर की भी खुशी का ठिकाना नहीं है। आलिया ने इंस्टा पर दो पोस्ट शेयर की हैं। पहली फोटो में वो अस्पताल के बेड पर लेटी हुई हैं, उनकी सोनोग्राफी हो रही है। कंप्यूटर स्क्रीन को ब्लर कर उस पर हार्ट इमोजी बनाया गया है। वहीं कंप्यूटर स्क्रीन पर बेबी को देखने के बाद आलिया की खुशी का भी ठिकाना नहीं है। वहीं दूसरी फोटो में आलिया ने शेर शेरनी और उनके एक बच्चे की फोटो शेयर की है। मतलब कि आलिया की फैमिली जल्द ही पूरी होने वाली है। वैसे तो अपने करियर के पीक पॉइंट पर आलिया ने मां बनने का फैसला किया है। ऐसे में फैंस लगातार ये सवाल कर रहे हैं कि उनके प्रोजेक्ट्स का क्या होगा। तो कहा जा रहा है कि आलिया ने अपनी अपकमिंग bollywood मूवीज का शेड्यूल पूरा कर लिया है और कुछ दिनों में वो अपनी हॉलीवुड डेब्यू प्रोजेक्ट को भी कंप्लीट कर लेंगी, जिसके बाद वे मैटरनिटी हुड को एंजॉय करने के लिए काम से ब्रेक ले सकती हैं। लोगों का सवाल ये भी है कि क्या मां बनने के बाद आलिया फिल्म करना छोड़ देंगी। हालांकि इसके बारे में आलिया ने किसी भी तरह की कोई भी जानकारी नहीं दी है। इसके लिए अभी फैंस को थोड़ा सा इंतजार करना होगा। वहीं आलिया ने जिस तरह शादी के दो महीने बाद ही फैंस को गुडन्यूज दी है, इससे हर कोई सरप्राइज हो गया है। आलिया और रणबीर ने साल दो हज़ार अठारह में डेट करना शुरू किया था। फिल्म ब्रह्मास्त्र के सेट पर उनका प्यार परवान चढ़ा था। आलिया और रणबीर इस फिल्म में पहली बार स्क्रीन शेयर करेंगे। कपल की फिल्म ब्रह्मास्त्र नौ सितंबर दो हज़ार बाईस को रिलीज होने वाली है। दोनों की शादी भी काफी जल्दी हुई थी। उस वक्त भी दोनों की शादी की जमकर चर्चाएं हुई थी। फैंस जल्द ही आलिया को ब्रह्मास्त्र के अलावा राजा और रानी की प्रेम कहानी हार्ट ऑफ स्टोन डार्लिंग्स में देख पाएंगे।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। अगर आपको भी हमारी स्टोरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।